वेलक्षम नाए योटीम चैनल दो एक और अबसे हाप सब लोग को सबसे होगा अजुआनाग हो घु हमारा ऐट मेरे में बात करने वाला हूं सिंगरपूर में स्टूड़िंट आते हैं वे जो सिंगरपूर में सबस्क्राइब सबस्काराफ में कनवर्ट करवा सकते हैं यह क्योंकि मेरे एक वीडियो करते हैं कि आप एक फाल है कि मिलने कितने चांसे हैं तो आज कि वीडियो बैमाला हई आप च्रकाइब आपके लिए यह वीडियो बना दूँ तो प्लीज वीडियो को पूरी लास दाथ को देखना दोस्तों और मेरे चैनल को लाइक शेयर कर देना और दूसरा चैनल अगर नमेड की के ब्लॉक प्लिज उसको भी सब्सक्राइब करें दोस्तों तो चलिए दोस्तों शुरू करते है आर निए सटेडियो, सो दोस्तों, जैसे मैंने बताई कि आज का जो हमारा टॉपिक है आफटर स्टडी हमें यहाँ पर एसपास और वरक परमिन पिलने के कितने रेश्यर होते हैं क्योंकि जो तने यहाँ पर स्टुडेटस आते हैं वो हमें के काम करने ही आते हैं यह तो सब लोग जानते ही हैं पढ़ने वारे तो कम होते हैं तो मुस्लिए यहां पर सब काम करने ही आते हैं तो study के बाद जो है आपको एस पास और student work permit मिलने के chances जो है काफी हद तक होते हैं क्योंकि जहां पर भी आप study कर रहे हो study के बाद जहां पर जब आपकी लगती है तो लग लगती है जैक तो वही लोग आपको वहीं से ही पिक कर लेते हैं अगर उनको में अवारे काम देखते हैं तो आपके लिए एसपास भी अप्लाई सकते हैं वहां के लिए वो वड़ लगमाज दो जिसले से अगर आपको यह पूरी प्रवाइब करने पड़ेगी को यहां पर थोड़ी कम होती है यहां पर आए हो आप जॉब कर रहे हो और साथ में जॉब कर रहे हो आपकी जहां पर लगी है वो जी लगने के बाद अगर आप पर ही आपके अपके कनेक्शन अच्छे हो गये हैं तो आपको यहां पर आपके जो एसपास और वर्क परमेट मिलने के जो चांसे वह बहुत बढ़ जाते हैं उनकी रिशों काफी बढ़ जाती है क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं जनको यह मि चौप कर रहा था वहीं पर ही उसको नोड़ने वर्क पर्मेट इशू कर दिया तो आज वह अंडर वर्क पर्मेट काम कर रहा है यहां पर उसको तीन साल हो जोके भाई और एक और लड़की है वो इंडिया से आई थी उसके पास स्टड़ी बेस प्याई थी वो हर्याना से है लड़की और आज वो लड़की दो साल से एसपास पर काम कर रही है तो इसलिए इसके चांसिस हैं भाई 70-80% चांसिस तो है कि स्टड़ी के बाद आपको जो एसपास और वर्क पर्मेट वीजा है इसली मिल जाता है अगर आपको वो लोग नहीं करते हैं मालीजे जहां आप आपको वीजा मिल पा रहा है तो आप कहीं और ट्राय कर सकते हैं बट यह चांसिस है कि आप उसमें करवा स्टडी टू एसपास और वर्क परमेट में करवा लोगे इसमें कोई प्रॉल्म नहीं है बट यह है कि आपको खुद भी फाइंड करना पड़ सकता है आपको खुद 60-80% काट अलव है तो वह को जाता है दोस्तों हांच की इसी वीडियो मैं ने बनाई थी वह नोने मूंकी अ कि अ तो दोस्तों इसी के साद यह वीडियो कतम करता है और के फ्रेंड्स बाइबाए